तो अक्षे कुमार रितिक रोशन का कॉपी करने वाले है अक्षे कुमार का एक फिल्म आने वाला है अब वो कौन सा फिल्म है और अक्षे कुमार कैसे कॉपी करेंगे रितिक रोशन का तो ये सब बात आपको मैं बताऊंगा वीडियो को लाश्टक जरूर देखना और fighter film इंडिया की first aerial based film होगा अभी हाली के interview में सिधार तनन ने बताया था कि film में पांच गाना होगा और उसमें से एक गाना sad song होने वाला है फिल्म में रितिक रोशन के अलावा अनिल कपूर और दिपिका पादुकोन भी होंगी अनिल कपूर मेंटॉर होंगे रितिक रोशन के अभी हाली में दोस्तों fighter film का third shooting का schedule खतम हो चुका है अब आगी का shooting स्टार्ट होगा और अप्रैल मंथ में fighter film का shooting कम्प्रीट हो जाएगा तो वहीं दोस्तों अक्षै कुमार का भी एक film आने वाला है जिसका title होगा sky force बिल्कुल दोस्तों sky force होगा title अक्षै कुमार के film का और ये film भी aerial based film होने वाला है मतलब दोस्तों रितिक रोशन का fighter film और sky force दोनों का theme एक है फिल्म में अक्षै कुमार Indian Air Force के pilot होंगे और अक्षै कुमार के साथ एक new face आएगा और वो अक्षै कुमार का junior होगा film में sky force फिल्म पे काम स्टार्ट होगा मई 2023 से तो देखा जाए दोस्तों तो अक्षै कुमार कॉपिक कर रहे है रितिक रोशन का क्योंकि दोनों movie सेम सेम थीम पे बन रहा है फिलाल दोस्तों दोनों film से आगे कुछ भी update आता है तो मैं आपको जरूर बताऊंगा उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आपको क्या लगता है दोनों film में से कौन सा film हिट रहेगा और कौन सा film flop होगा लिखकर जूरूर बताना कॉमेंट बॉक्स में वीडियो चलेगी तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई